हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको घड़ी वर्ड का इंग्लिश मीनिंग बताएंगे। घड़ी वर्ड का इंग्लिश मीनिंग है वॉच या क्लॉक। इसे हम आपको एक एग्जांपल या एक सेंटेंस से एक्सप्लेन करेंगे। तो इसका एक एग्जांपल या एक सेंटेंस है I bought a new watch. इसे हम आपको हिंदी में समझाते हैं तो इसका हिंदी मीनिंग है मैंने एक नई घड़ी खरीदी। इसे एक और एग्जाम्पल से समझाते हैं तो इसका दूसरा एग्जाम्पल है द क्लॉक इज़ टिकिंग. इसे हिंदी से समझते हैं तो इसका हिंदी मीनिंग है घड़ी टिक टिक कर रही है। ऐसे ही रोज़ वर्ड्स के मीनिंग जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.